हेलो एन वेलकम दोस्तों कैसे हैं आप सभी दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप अपने SBI क्रेडिट कार्ड के रिवार्ट पॉइंट्स को कैश में या Amazon Voucher के अगींज जो हैं रीडियम कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो बहुत हैं इंट्रस्टिंग होने वाला है वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिएगा और चलिए आप चलते हैं सीधा मेरे mobile की स्क्रीन पर तो दोस्तों mobile की स्क्रीन पर आने के बाद आपको जो है सबसे पहले अपने Lopez वाइल में SPI card नाम की application को download कर लेना होगा अगर आप अपने credit card के reward points को cash में convert करना चाहते हैं application को download करने के बाद या फिर अगर आपके पास already है तो उसे update करना मत भूलेगा application को हम open कर लेंगे जैसे ही आप application को दोस्तों यहाँ पर open करेंगे एंटर के option पर click करने के बाद जो है दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का interface दिखाई देगा इस interface में दोस्तों आप अपने credit card से related जो भी सारी details है आपका current outstanding कितना है आपका unbuild outstanding कितना है वो सारी details है आप यहाँ पर देख सकते हैं तो हमें यहाँ पर जो है उपर side में यह जो left में यहाँ से click कर लेते हैं rewards के option पर click करने के बाद दोस्तों आप अपनी सारी reward समभी देख पाएंगे आपके credit card में कितने reward points आपको available है यहाँ पर देखे मेरे पास 2000 से ज्यादा reward points अविलेबल है 2460 तो दोस्तों आपको जो है अगर आप cash में convert करवाना है या आप Amazon voucher खरीदना चाते हैं या कोई भी दूसरा voucher खरीदना चाते हैं तो आपको 2000 से ज्यादा reward points चाहिए होंगे 2000 या 2000 से ज्यादा उसके लावा नीचे आप यहाँ से यह middle option के उपर अगर आप यह सलेक करेंगे तो आप यहाँ पर जो है redeem rewards के option में यहाँ पर जाकर कि जो देख सकते हैं कि आ जली जो है अच्छी मिल जाती है हमें आप यह देख सकते हैं कि 12-20 को मैंने transaction किया है उसके अलावा जो है यहाँ नीचे भी देख सकते हैं तो पिछले एक साल से मैं लगा था है कर रहा हूं 31-5 यानि मही के महीने में भी मैंने किया है तो दोस्तों Amazon voucher लेना ज्यादा बैटर option है SBI credit card के अगेंस रादर देना आप cash में convert करवाता है अगर आप cash में convert करवाना चाहते हैं तो उसके लिए जो है आपको SBI के credit card के ओपर SBI के customer care के ओपर call कर लेना होगा मैं आपको स्क्रीन के ओपर customer care का नंबर दे दूँगा यह करकर के जो है आप अपने यह reward points को cash में convert करवा करवा सकते हैं फिर्स तैम दोस्तों आपको कोई फीस नहीं दिनी होती लेकिन सेकंड टाइम से जो आप 119 रुपे ले लिए चाहते हैं अगर आप अपने reward points को जो है अपने credit card के statement के अगेंस विड्रॉ करवाते हैं तो 200 बैट points जो है यह बता रहा है कि 200 reward points आपके redeem होंगे और इसके अगेंस जो है आपको 500 रुपीस के यहापर Amazon voucher देखने को मिल जाएगा और लगबर लगबर 5 दिन का समय लगता है लेकिन यह mostly 2-3 दिन के अंदर ही में देखने को मिल जाता है तो अब मैंने इसे अपने add to cart में कर लि के बाद जो है आपको नीचे से checkout के option के उपर select करना होगा तो चलिए checkout के option को select कर लेते हैं जैसे ही दोस्तों आप checkout को option select करेंगे आपको यह बता देखा आपकी कौन सी email ID और आपको mobile number जो भी registered होगा वैसे तो उसी के उपर आपको यह voucher देखने को मिलेगा तो वो सारी details आप आपको यहाँ पर verify करवा कि terms and conditions को click करके place order के option के उपर click करना होगा जैसे आप place order के option के उपर click करेंगे आपको यहाँ पर यह एक बार फिर से verify करवा देता है कि आपको जो यह e-voucher है उसे आने में आपको 5 दिन का समय लग सकता है और नीचे आप देख भी सकते हैं कि अगला ही दिन है 14 तारिक है 14 जनवरी आप यहाँ डेट देख सकते हैं साफसाफ और यह मेरा वाउचर जो है मुझे SBI CGB नाम से मुझे message receive हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते कि मेरा Amazon e-voucher मुझे दिया हुआ है और साथ-साथ मेरा gift code यहाँ पर दे रखा है अपने gift card के option को जो है डोस्तों select करने के बाद यहां से आपको जो है इसके बादijd gift card के option के उपर select करना होता है तो चलिए अब यहां से हम add gift card के option के उपद जैसे आप select कर देंगी तो आपको यहाँ पर जो voucher code आपको 16-digit का वो आपको यहाँ पर copy-paste कर लेना ना नह dwt काड के reward points को जो है Amazon voucher के अगेंस redeem कर लिया है यह process दोस्तों ज्यादा आसान और सिंपल है वाउचर लेना बहतर option है मैं आपको यह recommend करूँगा कि आप cash points में ना withdraw करवा है क्योंकि cash में अगर आप अपने withdraw करवाते हैं तो आप आपको 119 रुपे charges देना होता है first time के बात से तो दोस्तों उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा दोस्तों वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से like कर दीजेगा और अगर चैनल पर नहे है तो subscribe करना मत भूलेगा और मैं मिलता हूँ आपको ऐसी बहतरीन वीडियो मे नेक्स तेम तक तक के लिए जाएंगे जैवाँ